नमस्कार दोस्तों हरिद्वार में 3 जुलाई से कावड यात्रा शुरू हो गई है इस बार करेब 5 करोड कावड ये हरिद्वार पहुंचने की उमीद है राजस्थान मध्य प्रदेश महराष्टर सहित दूर दराज के राज्यों वाले कावड ये हरिद्वार से गंगा जल लेकर अपने सहर के मंदिरों के लिए वापस लोटना शुरू हो गया है लेकिन एक विचित्र मामला सामना आया है जिसमें गाज्याबाद का एक कावड या अपनी कावड में मा बाप को लेकर हरिद्वार से पैदल आ रहा है ये भक्त गाज्याबाद में लोनी छेत्र के गावड अलासपूर गुरजर का रहने वाला है और कावड के एक पलडे में मा तो दूसरे पलडे में बूड़े पिता बेटे हुए है इस कावड को देखकर हर कोई अचम्बित रह गया है दूसरे और बीजेपी नेता सुनील खारी ने इसका वीडियो सोचल मीडिया पर सीर करते हुए लिखा कि सरवन कुमार की तरह माता पिता को कंदे पर उठा कर ले जाते हुए गाउं असलालपूर गुर्जा तजिला गाजियाबाद के रहने वाले सनातनी को भाई को मेरा सलोट है गाजियाबाद में करिमपूर के विकास गहलोत भी पिछले साल कावड में माता पिता को बेठा कर इसी तुरा हरिद्वार से लेकर आए थे तो दोस्तो बड़ी खबर थी वीडियो का लाइक सेर कमेंट करते हुए कमेंट अपनी राय जरूर दें